बढ़ते हैं Rohtak की ओर। बेटा ऐसा करता था ATM Fraud, मां और पत्नी घर में छिपा कर रखती थी रकम। खोखरकोट ट्रेनकोपुरा स्थित दो मकानों में हुई छापेमारी के मामले में पुलिस को एक अहम जानकारी मिली है। परिवार का बेटा ATM Fraud कर लोगों की रकम ठग लेता था, जबकि उसकी मां और पत्नी उस रकम को घर में छिपा कर रखती थी। और इसी कारण जब पुलिस ने छापेमारी की तो ग्यारह लाख पच्चीस हजार कैश बरामद हुआ। पुलिस ने एक महिला को अदालत में पेश कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है, जबकि दो की जमानत पर हुई जमानत हो गई है। और उल्लेखनीय है कि शनिवार को डीएसपी हेडक्वार्टर गोरखपाल के नेतृत्व में निहाल कौर उर्फ निहाली सुरेश के मकान में छापेमारी की गई थी। पुलिस ने निहाल कौर के पास से सात लाख चौवालीस हजार नौ सौ रुपए बरामद किए। उसकी पुत्र वधु रवीना पत्नी बलजीत उर्फ बिट्टू के पास से चार लाख एक सौ अस्सी रुपए बरामद किए गए। वहीं मौके से करीब 25 मोबाइल फोन और 20 से अधिक डेबिट कार्ड बरामद किए गए हैं। इसके अलावा निहाल कौर की बेटी मूर्ति को भी गिरफ्तार किया गया है, जिसके पास से स्मैक बरामद की गई है।